So guys finally iQOO Z nine five G smartphone का India launch confirm हो चुका है और यह स्मार्टफोन बारह मार्च को इंडियन मार्केट के अंदर लॉन्च किया जाएगा। iQOO Z nine five G smartphone में one twenty hertz refresh rate, AMOLED display, पाँच हज़ार एम एच की बड़ी बैटरी और Dimensity seventy two hundred processor के साथ साथ काफी और भी बेहतरीन फीचर्स देखने को मिलने वाले हैं, जिनकी इस वीडियो में दोस्तों हम डिटेल में बात करने वाले हैं। साथ ही बात करेंगे इसकी यह स्मार्टफोन इंडियन मार्केट में किस प्राइस पर देखने को मिल सकता है। तो स्वागत आप सबका tech roj पर। जानकारी के लिए वीडियो में अंत तक बने रहिए और दोस्तों चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इसी तरह के टेक वीडियोस मिलती रहे। सो दोस्तों जैसा कि आप सबको मालूम है कि iQOO की जी सीरीज काफी ज्यादा पॉपुलर है, जिसमें iQOO G seven last time आपको देखने को मिला था। इसके बाद iQOO Z eight smartphone भी चाइनीज मार्केट के अंदर लॉन्च हुआ, लेकिन भारत में हमें देखने को नहीं मिला और अब सीधा दोस्तों हमें iQOO Z nine smartphone देखने को मिलने वाला है। तो फटाफट से बात करते हैं दोस्तों स्मार्टफोन के सभी फीचर्स के बारे में और देखते हैं कि इसकी कैसा स्मार्टफोन ये होने वाला है। अगर फर्स्ट ऑफ ऑल दोस्तों हम बात करते हैं स्मार्टफोन की डिजाइन के बारे में, तो आप देख सकते हैं स्क्रीन पर कि इस फोन की जो डिजाइन है वो निकलकर सामने आ चुकी है और यह स्मार्टफोन देखने में काफी बढ़िया लग रहा है, जिसके बैक साइड में गाइस आपको ग्लॉसी ग्लास की बॉडी देखने को मिलती है। साथ ही टेक्सचर डिजाइन दोस्तों यहाँ पर आपको दिया गया है। इसके साथ ही गाइस यहाँ पर आपको ड्यूल कैमरा सेटअप दिया गया है जो कि फ्लैश लाइट के सपोर्ट के साथ में आता है। अब अगर बात करते हैं दोस्तों स्मार्टफोन के फ्रंट साइड की, तो फ्रंट साइड में गाइस यहाँ पर आपको एक बड़ी डिस्प्ले देखने को मिलेगी जो कि पंच होल के कटआउट के साथ में आएगी। तो ओवरऑल दोस्तों स्मार्टफोन का डिजाइन काफी स्टाइलिश देखने को मिलता है और डेफिनेटली काफी कमाल की हैंड फीलिंग यहाँ पर आपको मिल जाएगी। अगर डिजाइन के बाद दोस्तों नेक्स्ट बात करते हैं स्मार्टफोन की डिस्प्ले के बारे में, तो यहाँ पे गाइस आपको six point six seven inches की एक एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलेगी जो कि full H D plus resolution के साथ में आएगी। साथ ही वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट यहाँ पर आपको दिया जाएगा। वहीं स्मार्टफोन के डिस्प्ले में एटीन हंड्रेड निट्स की पीक ब्राइटनेस और थ्री हंड्रेड हर्ट्ज का टच सैंपलिंग रेट देखने को मिल जाएगा। तो कलर्स वगैरह दोस्तों स्मार्टफोन में काफी बढ़िया रहने वाले हैं और डेफिनेटली काफी कमाल का व्यू एक्सपीरियंस आप यहाँ पर एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अगर डिस्प्ले के बाद दोस्तों नेक्स्ट बात करते हैं स्मार्टफोन की परफॉर्मेंस के बारे में, तो यहाँ पे गाइस आपको मीडियाटेक की तरफ से Dimensity seventy two hundred chipset देखने को मिलेगा जो कि फाइव जी कनेक्टिविटी के साथ में आता है। साथ ही एंटूटू स्कोर लगभग सात लाख से भी ज्यादा है। तो गेमिंग वगैरह दोस्तों यहाँ पर आप काफी स्मूथली कर सकते हैं। इसके अलावा आपका कोई और भी टास्क हो तो डेफिनेटली आप यहाँ पर कंप्लीट कर पाएंगे। वहीं स्मार्टफोन में आपको एट जी बी की रैम देखने को मिलेगी, साथ ही two fifty six G B storage यहाँ पर आपको मिलने वाली है। अगर नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों स्मार्टफोन के कैमरा सेटअप के बारे में, तो यहाँ पर आपको रियर साइड में ड्यूल कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा, जिसका मेन सेंसर रहेगा फिफ्टी मेगापिक्सल का, जो कि सोनी की तरफ से I max eight hundred eighty two sensor रहेगा। साथ ही ओ I S का सपोर्ट भी यहाँ पर आपको मिल जाएगा। वहीं जो सेकेंडरी सेंसर रहेगा वो यहाँ पर आपको टू मेगापिक्सल का देखने को मिलेगा। तो ओवरऑल दोस्तों स्मार्टफोन का कैमरा सेटअप काफी डिसेंट रहने वाला है। डेफिनेटली काफी कमाल की फोटोग्राफी वगैरह स्मार्टफोन से आप कर पाएंगे। और अगर स्मार्टफोन के फ्रंट कैमरे के बारे में बात करते हैं तो फ्रंट साइड में डिस्प्ले में आपको एक पंच होल का कटआउट देखने को मिलता है, जिसमें सिक्सटीन मेगापिक्सल का एक सेल्फी कैमरा आपको दिया जाएगा, जिससे काफी कमाल की सेल्फीज और वीडियो कॉलिंग वगैरह दोस्तों आप कर सकते हैं। अगर कैमरास के बाद दोस्तों नेक्स्ट बात करते हैं स्मार्टफोन में बैटरी के बारे में, तो यहाँ पे गाइस आपको फाइव थाउजेंड एम एच की एक बड़ी बैटरी देखने को मिलेगी, जो कि वन ट्वेंटी वाट की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट के साथ में आएगी। तो बैटरी बैकअप दोस्तों स्मार्टफोन का काफी बढ़िया रहने वाला है। साथ ही वन ट्वेंटी वाट की फास्ट चार्जिंग है तो काफी जल्दी स्मार्टफोन को चार्ज भी यहाँ पर आप कर पाएंगे। अगर स्मार्टफोन के कुछ और फीचर्स के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर सपोर्ट ऑन स्क्रीन देखने को मिलेगा। साथ ही टाइप सी के सपोर्ट के साथ साथ डुअल स्टीरियो स्पीकर्स का सपोर्ट भी यहाँ पर आपको मिल जाएगा। इसके अलावा गाइस ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड फोर्टीन पर वर्क करेगा, तो डेफिनेटली काफी कमाल की स्पीड यहाँ पर आपको फाइव जी कनेक्टिविटी के साथ में देखने को मिल जाएगी। अब अगर बात करते हैं दोस्तों स्मार्टफोन की प्राइसिंग के बारे में, तो फोन की प्राइसिंग अंडर ट्वेंटी थाउजेंड के आसपास रहने वाली है। साथ ही गाइस ये स्मार्टफोन ट्वेल्थ मार्च को इंडियन मार्केट के अंदर लॉन्च होने वाला है। सो गाइस ये थी सारी information iQOO Z nine five G smartphone के सभी फीचर्स के बारे में। आप हमें बताइए कि आप इस फोन के बारे में क्या सोचते हैं और क्या आप इस फोन को लेने में इंटरेस्टेड होंगे। अगर आपका कोई और भी कमेंट होगा तो आप वो भी लिख सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में गाइस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और दोस्तों चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इसी तरह के टेक वीडियोस मिलती रहे। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, अब तक के लिए good bye, have a nice day.